ओम स्यंति, ओम स्यंति, ओम स्यंति स्रेष्ट योगी जीवन ही बहुत प्यारा है, बहुत सुन्दर है हमें ऐसा योगी जीवन बनाना है, कि तीनों लोकों में हम आराम से सेर कर सकें जितना समय जिस लोक में स्थित होना चाहें, हम उतना ही समय महां इस्थित हो जाएं ये हमारी स्थित ही हो जाए, चित समतुरून के अस्यांत और एकाग रहने लगे और जिस जिस लोक में हम पहुँच चें, वहां का दीप experience हमें होने लगे परमधाम की स्वीट साइलेंस हमारे अनुभों में आजाए सुक्समलोक का परमातम मिलन का परमानन इससे हम भरपूर हो जाएं और इस अंसार में रहते हुए हम मानौ अवक्तरित हुए हैं यहां इस अंसार का कल्यान करने के लिए इस अंसार में भी हम अलिप्त और बहुत अथे होकर रहें यह स्थिती तब आती है जब हम संपोन निर्विकारी बन जाते हैं यह निर्विकारी वाइसलेस स्थिती ही वायरलेस की तरह काम करती है ऐसी निर्विकारी आत्माएं ही अंतिन समय में बाबा की हर कैचिंग को टचिंग को कैच कर सकेंगे हर प्रेर्णा को ब्रहन कर सकेंगे, वो जो कुछ हमें कहेंगे, वो सहजी हमारी बुद्धी में आ जाएगा, तो हम सभी आप संपूर्ण दिद्विकारी स्थिती की और अग्जसर हो जाएं, ये स्थिती के वल ब्रंचरिये नहीं, ब्रंचरिये द्रड होने के साथ, मन बिलकुल सुद्ध, व निकल्पों से मुक्त, काम की कोई भी इच्छा समाप्त, काम वासना से संबंदित, सभी संकल्प समाप्त, देखना भी समाप्त, और स्वप्न भी सतो प्रधान हो जाएं, एक सी स्थिती, जिसमें हम अपने को संपूर्ण पवित्र फील करें, और साथ में, न इस अद्वेस तो न बदले की भावना, न असुब भावनाएं हो, न तेरा मेरा हो, न क्रोध हो, न महों हो, न भीभान हो, इन सबसे मुक्त आत्मा संपूर्ण निर्विकारी कहलाती है, तो एक एक चेज पर हमें ध्यान देना है, ताकि हमारा चित पूरी तरह से निर्मल हो जाए, निर् पूरी स्थिति है, तो ब्रहम्चरिये, पवित्रता, संभोन पवित्रता, निर्विकारी स्थिति, इन सब को हम धीरे धीरे प्राप्त करते चलें, तेजी से करें, संकल्प कर लें, बस एक बार हमने पवित्रता के फत्थ पर कदम रख दिये, अब पीछे बुद कर नहीं द मजलें, ये बहुत बड़ा प्रकास है संसार के लिए, ये बहुत बड़ी चीज है, इससे जक्का कल्यान होगा, इससे प्रकरती पावन होगी, जिसको भी हम दर्ष्टी देंगे, उसे बहुत स्रेश्ट नुवव होंगे, हमारी दर्ष्टी से हीलिंग एनर्जी निकलेगी और अनेकों के रोग ठीक होने लगेंगे, तो आईए हम संपोर निर्विकारी स्थिती की और तिवर्तार से अग्सर हों, हमारे संकल्प भी निगेटिव नहों, बेलकुल पोजिटिव, और संकल्पों की स्पीड बस 25 से घटकर 8-10 संकल्प प्रती मिनत रह जाए, और ये ब भ्यास करने हैं सदीरीपन के, साक्सी भाव के, निर्शंकल्प रहने के, के हमारी संकल्पों की स्पीड बढ़े ही नहीं, ये हमारी संपोर निर्विकारी स्थिती होगी, इस पर हम बहुत ध्यान दें, इसी स्थिती को प्राप्त होते होते, हम संसार के सभी आकर्षनों से और इसके उल्जनों से भी ऊपर उठ जाते हैं, क्योंकि ये ये भी हैं, तो हमारी शक्तियां नस्थ होते रहेंगी, तो आज सारा दिन हम तेनों लोकों की सैर करेंगे, इस दहे में अवतरित आत्मा, सुक्स्म लोक में बाप डादा से मिलन उनसे गले में लेंगे, रश्टी लेंगे, और परमधाम में ज्यान सूर्ये की केरणों के नीचे रहेंगे, और हर गंते में एक दो बार तीनों लोकों की सैर करके, आज के दिन को योग युक्त विटाएंगे, तो आप सब को बहुत बहुत थैंक्स, ओम श्यान्ती.